हेलो दोस्तों, मैं हूं चंदन और आप सभी का हमारे चैनल Help Series पे स्वागत है। साथियों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कृषि इनपुट अनुदान आवेदन 2019-20 के तहत फ्रेंड्स यदि आपने आवेदन किया है और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कृषि इनपुट अनुदान आवेदन के अंतर्गत आप लोग बाढ़, सुखाड़, अतिवृष्टि और अल्पवृष्टि के तहत आवेदन कर सकते थे। फ्रेंड्स यदि आप लोगों ने ये आवेदन किया है तो आपका आवेदन का क्या स्थिति है, क्या आपका आवेदन अप्रूव हुआ है अथवा रिजेक्ट हुआ है, और रिजेक्ट हुआ है तो किस कारण से रिजेक्ट हुआ है और अप्रूव हुआ है तो फ्रेंड्स आप लोगों का पैसा आपके अकाउंट में आया है अथवा नहीं आया है, और यदि नहीं आया है तो कब तक आपके अकाउंट में पैसा आने वाला है। फ्रेंड्स इन सभी चीज़ों की स्थिति अब आप आसानी से मालूम कर सकते हैं। वो इसलिए कि फ्रेंड्स अब इसके ऑफिशियल साइट पे इसका स्टेटस देखने का लिंक लाइव कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आप कैसे कृषि इनपुट अनुदान आवेदन 2019-20 का स्टेटस देख सकते हैं। साथियों, स्टेटस देखने के लिए आपको कृषि इनपुट अनुदान आवेदन जो किए हैं उसका आवेदन संख्या आपको मालूम होना अनिवार्य है, और यदि भूल गए हैं तो फ्रेंड्स उसे आप कैसे मालूम कर सकते हैं इसके बारे में भी इसी वीडियो में हम आपको डिटेल जानकारी दे देंगे। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारा वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फ्रेंड्स फ्यूचर के हर एक वीडियो की जानकारी आपको मिलता रहे। और फ्रेंड्स सबसे पहले आपको आना होगा इसके ऑफिशियल साइट dbtagriculture.bihar.gov.in पे। और फ्रेंड्स जैसे ही आपके सामने कुछ इस तरह से साइट ओपन हो जाएगा, फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पंजीकरण वाले बटन पर क्लिक करना होगा। और जैसे ही पंजीकरण वाले बटन पर क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पंजीकरण जाने वाले बटन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे पंजीकरण जाने वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। और फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। सर्वप्रथम आपको किसान रजिस्ट्रेशन संख्या मालूम करना होगा, तो यहाँ आधार नंबर डाल के या फिर मोबाइल नंबर डाल के आप किसान रजिस्ट्रेशन संख्या मालूम कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स हमारे सामने हमारा रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पे मिल जाता है। इस पर डबल क्लिक करके इसे कॉपी कर लेते हैं या फिर इसे नोट डाउन कर लेते हैं। और जैसे ही फ्रेंड्स इसे आप नोट डाउन कर लेते हैं उसके बाद और फ्रेंड्स जैसे ही इसे आप नोट डाउन कर लेते हैं उसके बाद आना होगा इसके होम पेज पे। और फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पे आ जाते हैं और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा आवेदन की स्थिति या आवेदन प्रिंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले नंबर पर ही मिल जाता है इनपुट सब्सिडी 2019-20 प्रिंट। फ्रेंड्स आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा और जैसे ही इसके ऊपर फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको किसान रजिस्ट्रेशन संख्या डालना होगा और उसके बाद सर्च बटन पर क्लिक करना होगा। और फ्रेंड्स जैसे ही आप अपना किसान रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पे डाल देने के बाद सर्च बटन पर क्लिक करते हैं और फ्रेंड्स देखिएगा आपका रिसीविंग फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। इस रिसीविंग को फ्रेंड्स आप आसानी से देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखिएगा यहाँ पे आपको दो आवेदन संख्या मिल रहा है। पहला जो देख रहे हैं फ्रेंड्स ये आपका किसान रजिस्ट्रेशन संख्या है और दूसरा वाला जो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ये आपका आवेदन संख्या है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इस आवेदन संख्या को कॉपी कर लेना है और उसके बाद फिर से आना है होम पेज पे।
और फ्रेंड्स जैसे ही आप होम पेज पर आ जाते हैं, अब आपको दोबारा आवेदन की स्थिति या आवेदन प्रिंट वाले बटन पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे दूसरे नंबर पर आपको मिल जाता है एक लिंक इनपुट सब्सिडी 2019-20 स्थिति। तो फ्रेंड्स आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपने जो आवेदन संख्या कॉपी किया है इसे यहाँ पे डाल दीजिए या फिर इंटर कर दीजिए और उसके बाद सर्च बटन पर क्लिक कीजिए। साथियों जैसे ही आप सर्च बटन पर क्लिक करते हैं आपका स्टेटस फ्रेंड्स यहाँ पे शो हो जाता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा स्टेटस आप देख पा रहे हैं, rejected by agriculture coordinator, rejected date 12/19/2019, यानी 19 दिसंबर 2019 को हमारा आवेदन को रिजेक्ट कर दिया गया है और कारण में अन्य बता दिया गया है। अब फ्रेंड्स ये आवेदन हमारा इसलिए रिजेक्ट किया गया था क्योंकि हमारा डिस्ट्रिक्ट जो है ना बाढ़ और ना सुखाड़ के लिए घोषित था, फिर भी हमने इसके लिए आवेदन कर दिया था। यही कारण है कि हमारा आवेदन को रिजेक्ट कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप बड़े आसानी से कृषि इनपुट अनुदान आवेदन 2019-20 स्टेटस आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल या शिकायत हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, वरना हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।